आगामी 22 जनवरी को अयोध्या में होने जा रहे प्रभु श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर तैयारियाँ जोरों पर हैं। प्रेम और सौहार्द की नगरी आगरा में भी तैयारियाँ देखने को मिल रही हैं। इसी क्रम में International Institute of Fashion and Arts में रामलला की पोशाक तैयार की गई, जिसमें भावी फैशन डिजाइनर ने बड़े ही हर्ष और उल्लास से रामलला के आने की खुशी में सप्रेम काम किया।
डिजाइनिंग के क्षेत्र में देश की अग्रणी संस्थान में शुमार International Institute of Fashion and Arts में रामलला की पोशाक तैयार की गई। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं 22 जनवरी 2024 के दिन रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की स्थापना होने जा रही है। इसी पावन अवसर पर आईफा की पूरी टीम ने सप्रेम भेंट के रूप में रामलला की पोशाक बनाने का संकल्प लिया। संस्थान की चीफ मेंटोर गरिमा सारस्वत पांडे ने बताया कि यह पोशाक बनाने के लिए रेशम व मलमल के कपड़े का इस्तेमाल किया गया है तथा जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, भगवान श्री राम जी का जन्म त्रेता युग में हुआ था व उनका प्रिय रंग पीला व केसरिया था। उसी को दर्शाते हुए उनकी पोशाक को पीले व केसरिया रंग में बनाया गया है।
और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फाइनली राम जी अपने घर लौट के वापस आ रहे हैं तो उसी खुशी में हमने उनके लिए पोशाक डिज़ाइन करी है। वी आर वेरी हैप्पी कि हमें ये मौका मिला उनके लिए हम कुछ गिफ्ट रेडी कर सकें। इसीलिए हमने इस पर पैच वर्क पे, जरी के काम पे और एक ड्रेस डिज़ाइन की है जिसमें हमने फ्लावर पैटर्न पे क्या काम किया है। Thank you.
वहीं इस मौके पर मौजूद रही संस्थान की सीओओ रुचि सारस्वत ने बताया कि पोशाक को बनाने के लिए अंगरखा व धोती पैटर्न का इस्तेमाल किया है। इस पोशाक की सबसे खास बात यह है कि अंगरखा पर जो मोटिफ इसमें इस्तेमाल किए गए हैं, उसमें जरी के धागे से झरोके की आकृति बनाई गई है तथा उसमें सूर्य को दर्शाया है। व प्रभु श्री राम जी का प्रिय धनुष व कृपाण जिसमें बाण रखे जाते हैं, खूबसूरती से उसे दर्शाया गया है। साथ ही साथ कमरबंद व पगड़ी पर कमल के फूल व सूर्य को दर्शाया गया है, जो उनके सूर्यवंशी होने के प्रतीक को दर्शाता है।
ये हमारे लिए बहुत ही बड़ी सौभाग्य की बात है जो हमें ये मौका मिला कि हम राम जी के लिए जो कि 22 जनवरी को अपने घर वापस आ रहे हैं, उनके लिए हम कुछ एक भेंट तैयार कर सके। तो आईफा के सभी स्टूडेंट्स ने मिलके, सभी डिज़ाइनर्स ने मिलके एक संकल्प लिया कि हम उनके लिए एक पोशाक बनाकर भेजेंगे, जिसका रंग हमने केसरिया व पीला लिया है, जो उनके सूर्यवंशी होने का प्रतीक है। इसके लिए हमने उनकी पगड़ी, पटका, अंगरखा, धोती, ये सब चीज़ें बनाई हैं। मूर्ति जो बावन इंच की मूर्ति है वह जो छः इंच की मूर्ति है, हमने दोनों के लिए अलग अलग पोशाकें बनाई हैं। मूर्ति का जो मेन जो उनका सिंबल है, जो वो सूर्यवंशी हैं, हमने पोशाक में वह दर्शाया है। वह उनका प्रिय धनुष व बाण उसके अंदर हमने जो मोटिव लिए हैं वह दर्शाया है। तो ये हमारे लिए बहुत बड़े सौभाग्य की बात है जो हमें ये मौका मिला, जो आज हम लोग यहाँ पे उनके लिए एक भेंट स्वरूप एक उपहार हम भेज रहे हैं।
हम आपको बताते चलें कि संस्थान की फैशन एचओडी सिमरन सक्सेना के निर्देशन में यह पोशाक तैयार की गई है।
पोशाक की जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि पोशाक को बनाने के लिए जरी का धागा, दबका, कटदाना, गोटापत्ती, जरकन तथा किरण व हाथ की कढ़ाई आदि का काम बड़ी मेहनत व खूबसूरती से किया गया है। संस्थान के निदेशक सचिन सारस्वत ने बताया कि इस पोशाक को बनाने के लिए लगभग दो हफ्तों का समय लगा तथा पंद्रह भावी फैशन डिजाइनिंग के छात्रों ने दिन रात मेहनत करके ये खूबसूरत पोशाक तैयार की है। पोशाक को तैयार करने के लिए भावी फैशन डिजाइनर सानिया सैफी, राधा गुप्ता, सोनम, कनक वर्मा, मानसी अग्रवाल, हर्ष प्रताप, रिया तोशनीवाल, कोमल शर्मा, कल्पना व पलक आदि सभी ने बड़े ही हर्ष और उल्लास से रामलला के आने की खुशी में सप्रेम काम किया।
ये आप देख रहे हैं जिस तरीके से पूरा देश आज राममय हो गया है और मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का ये आयोजन हो रहा है। इसमें हमारी भी सहभागिता है और हमें ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हमारी भावनाएँ इससे जुड़ी हुई हैं। हम महसूस कर रहे हैं कि फैशन डिज़ाइनिंग मात्र एक पाश्चात्य सभ्यता न होकर के हिंदू धर्म और रीति रिवाज के अनुसार भी कहीं ना कहीं अपनी परंपराओं का निर्वहन करता है। उसी उद्देश्य से हमारे मन में एक विचार आया, सभी छात्रों ने सोचा कि क्यों ना एक ड्रेस रामलला के लिए डिज़ाइन की जाए और इस अद्भुत कार्य को करने के लिए लगभग पंद्रह बच्चों ने दो हफ्तों की मेहनत के अंदर इस कार्य को तैयार किया है और मुझे लगता है कि ये अपने तरीके का एक विशेष क्रिएशन तैयार हो पाया।
वहीं जब सभी डिजाइनर से उनके अनुभव के बारे में पूछा गया तो उन्होंने अपनी उत्सुकता जताते हुए बताया कि यह उनके लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है। वे अपने हुनर के माध्यम से रामलला के आने की खुशी में उपहार स्वरूप पोशाक बनाकर अपना योगदान दे पाए। इस कार्य को पूरा करने में संस्थान के प्रतीक राज चौहान व श्रुति शर्मा का भी सहयोग रहा। Moon News के लिए अनिल चौधरी की रिपोर्ट।